हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बनाएँगे जूस जो पीने में बिल्कुल गन्ने के जूस की तरह लगेगा। गर्मी के मौसम में अगर आपको गन्ने का जूस पीने का मन कर रहा है, बाहर नहीं जा पा रहे हैं, तो आप इस तरह से गुड़ का जूस बनाएँगे तो बिल्कुल गन्ने के जूस की तरह लगता है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पर हमने गुड़ ले लिया है, पुदीना लिया है, थोड़ा सा अदरक लिया है और नींबू लिया है, एक छोटी चम्मच काला नमक लिया है। तो यहाँ पर हम गुड़ को चाकू से इस तरह से काट लेंगे। सभी गुड़ को हमने काट करके इस तरह से बारीक कर लिया है। तभी सभी को हम जार में डाल देंगे। जार में डाल करके हम पीस लेंगे। तो यहाँ पर हम गुड़ को डाल देंगे। गुड़ डालने के बाद हम पुदीना डाल देंगे, अदरक डाल देंगे और नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद हम नींबू का रस निकाल देंगे। नींबू का रस भिटगार करके डाल देंगे। नींबू का रस डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। थोड़ा सा पानी डालने के बाद हम इसे पीस लेंगे। पीसने के बाद हम इसे यहाँ पर बड़े बर्तन में रख करके छन्नी से छान देंगे। गुड़ के जूस को हम छन्नी में डालने के बाद अच्छे से हम चम्मच से चलाते हुए इस तरह से छान लेंगे। तो यहाँ पर हमने अच्छे से छान लिया है। तो ये हमारा जूस बन के तैयार हो गया है। तभी इसमें हम पानी मिलाएँगे। तो यहाँ पर हम एक गिलास पानी डालेंगे। एक गिलास पानी डालने के बाद हम चम्मच से इस तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद ये हमारा जूस बन के तैयार है। तो यहाँ पर हम गिलास लेंगे। गिलास लेने के बाद हम इसमें डालेंगे तीन से चार बर्फ़। बर्फ़ डालने के बाद इसमें हम एक नींबू का टुकड़ा डाल देंगे और पुदीना का पत्ते डाल देंगे। उसके बाद हम गुड़ के जूस को डाल देंगे गिलास में। तो दोस्तों, हमारा ये गुड़ के जूस बन के तैयार हो गया है। तो बिल्कुल गन्ने के जूस की तरह लगता है गुड़ के जूस, इस तरह से बनाएँगे तो। तो दोस्तों, आप भी गर्मी के मौसम में इस तरह से ठंडा ठंडा गुड़ के जूस बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो दोस्तों, गुड़ का जूस का रेसिपी आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा।